तीसरा पाठ, मैं हूँ रोबोट, प्रिष्ठ संख्या 12 से 16 तक, तो सुनिये पाठ, मैं हूँ रोबोट, मैं एक यंत्रमानव हूँ, आम भाषा में लोग मुझे रोबोट कहते हैं, मुझे देखकर आपको हैरानी होगी कि मेरा रूप, रंग, आकार और शरीर तुम से नहीं मिलता, फिर भी मैं तुम्हारे जैसे बहुत से कारे कर सकता हूँ, और वे भी जो तुम नहीं कर सकते, मेरा शरीर हाड मांस का नहीं, बलकि लोहा, इसपात और प्लास्टिक से बना है, मेरी भी टांग, भुजा और अंगुलिया हैं, लेकिन मेरे ये सभी अंग धात्वों से बने हैं, निर्जीव होते हुए भी, मेरे सब अंग तुम्हारी ही तरह काम करते हैं, मैं चल सकता हूँ, उचल सकता हूँ, और कूद भी सकता हूँ, तुम्हारी तरह अपने हाथों और अंगुलियों से, मैं मशीन के पुर्जे फिट कर सकता हूँ, बोजह उठा सकता हूँ, और ना जाने कितने काम कर सकता हूँ, तुम्हारे शरीर में शिराओं और धमनियों का जाल बिचा हुआ है। उनमें रक्त का प्रवाह होता रहता है। इसी रक्त से तुम्हें शक्त मिलती है। लेकिन मेरे शरीर में तारों का जाल बिचा हुआ है। और इन तारों में खून की जगह विद्युत धारा बहती है। यही विद्युतधारा मुझे काम करने की शक्ति देती है। तुम सोचते होंगे कि मैं निर्जीव पुतला ये सब काम कैसे करता हूं। काम करने के लिए मेरे पास मस्तिश्क है। लेकिन तुम्हारे मस्तिश्क से बिलकुल अलग। मेरा मस्तिश्क कम्प्यूटर है। जो भी मुझे करना होता है उसके लिए मुझे कम्प्यूटर आदेश देता है। उसी आदेश के अनुसार मैं काम करता हूं। कम्प्यूटर की स्मृती में वह सब संचित रहता है जो मुझे करना होता है। तुम शायद विश्वास नहीं करोगे कि मैं देख सकता हूं, सुन सकता हूं, बोल सकता हूं और छू कर अनुभव भी कर सकता हूं। देखने के लिए मेरे पास आँखें नहीं हैं, बलकि मेरे शरीर में कैमरे लगे हैं, मेरे कान तुम्हारे कानों से बिलकुल भिन्न हैं, मेरे शरीर में लगा माइक्रोफोन ही सुनने का काम करता है। बोलने के लिए मैं गले और जीब का सहारा नहीं लेता, मेरे शरीर में लगा लाउड स्पीकर बोलने का काम करता है। छूने का बोध मुझे विशेश प्रकार के स्पर्श समवेदियों द्वारा होता है। कुछ भी हो, हूँ तो मैं तुम्हारा ही बनाया हुआ मशीनी मानव। दर असल मैं तुम्हारा सेवक हूँ, लेकिन मेरे जैसा सेवक तुम्हें कहीं मिल नहीं सकता। मैं भूखा, प्यासा, बिना कुछ खाए पिये, सर्दी और गर्मी में बिना ठके और बिना उबे, अकेला ही काम करता रहता हूँ। तुम जब तक चाहो, मुझसे काम ले सकते हो। काम करवाने के लिए मुझे बरफीली ठंडक में भेज दो या पसीना लाने वाली तेज गर्मी में, मैं दोनों जगह एक जैसी गति से काम कर सकता हूँ। इतना ही नहीं, मुझसे तुम किसी गंदे, विशहले और विशम वातावरण में काम ले सकते हो। मैं बिना चूँचपर किये, तुम्हारा काम करता रहूँगा। मैं तो तुम्हारा ऐसा आज्याकारी सेवक हूँ, जो बिना हिचक और विरोध के काम करता है। मैं अकेला ही 20-25 मजदूरों के बराबर काम कर सकता हूँ। अब मैं तुम्हें उन कामों के विशह में बताता हूँ। जो कोई भी हाड मास से बना मजदूर नहीं कर सकता, लेकिन मैं कर सकता हूँ। मैं सुलगती हुई भट्टी में हाथ डाल कर लोहे की तपती हुई लाल सलाखों को अपने हाथ से पकड़ सकता हूँ। ऐसा करने पर मेरा हाथ नहीं जलता। यदि किसी भवन में आग लग जाए तो मैं बिना डरे और घबराए आग भुझाने के लिए उस भवन में प्रवेश कर सकता हूँ। वहाँ फसे लोगों की जान बचा सकता हूँ। मुझे कितने ही कहरे समुद्र में डुबा दो उसकी तलहटी पर पहुँचकर तुम्हारी किसी भी खोई हुई वस्तु को ढूंड कर ला सकता हूँ। कुछ वश पहले तुमने मेरी ऐसी ही बहादुरी की कहानी पढ़ी भी होगी। जब कनिश्क नामक विमान दुरघटना ग्रस्थ होकर सागर में डूब गया था, तो वह मैं ही था जो उसके मलवे को समुद्र की तलहटी से बाहर निकाल कर लाया था। मनुष्य अपनी बुध्धी के बूते पर चंद्रमा की सता पर जा पहुँचा है। मैं ही उससे पहले चंद्रमा की सता पर जाकर वहां की मिट्टी खोद कर लाया था। चंद्रमा तो चंद्रमा, मैं तो मंगल ग्रह पर भी जा चुका हूँ। वाइकिंग प्रोब में जो मंगल ग्रह के अध्ययन के लिए अमेरिका ने भीजा था। उसमें मैं ही था। मैंने ही मंगल ग्रह की सता पर जाकर वहां की लाल मिट्टी खोदी थी। और उसका परीक मैं चल सकता हूँ, हाथों से काम कर सकता हूँ, देख सकता हूँ और वस्तुओं को छू सकता हूँ, लेकिन अभी मैं गंध का अनुभव नहीं कर पाता हूँ. यदि तुम चाहो कि मैं बागीचे से फूल तोड़ लाऊं, तो यह काम मैं कर तो सकता हूँ, लेकिन कौन सा फूल, गुलाब का या गेंदे का, यह मैं नहीं चुन सकता. मेरी अंगुलियों में और हाथों में कई प्रकार की गतियां हैं, लेकिन अभी तुम्हारे हाथों की अंगुलियों की गतियों से कम हैं. चाहे कुछ भी हो, मैं तुम्हारे द्वारा बनाया तुम्हारा ही सेवक हूँ. आने वाले कुछ वर्षों में मैं तुम्हारे काम का बहुत बोज कम करतूँगा. मेरी सहायता से तुम्हें सप्ताह में 40 घंटे काम नहीं करना पड़ेगा. तुम्हारा काम करने का समय मैं कम करतूँगा. मेरी सहायता से तुम भविश्य में छुटियां भी अधिक ले सकोगे. यह भी हो सकता है कि तुम घर बैठे ही अपने कम्प्यूटर द्वारा मुझे काम करने का आदेश दे दो और मैं तुम्हारी घैर हाजिरी में तुम्हारा सारा काम करता रहूं. अंत में मैं एक बात जरूर कहना चाहूंगा कि मैं चाहे कितना ही चतुर और दक्ष क्यों ना हो जाऊं रहूंगा तो तुम्हारा घुलाम ही क्योंकि मैं तुम्हारे ही मस् राजीव, गर्ग, अभ्यास, शब्दार्थ, यंत्र, मशीन, प्रवाह, बहाव, विद्यूत, बिजली, संचित, इकठा, तलहटी, समुद्र के नीचे की जमीन, दक्ष, योग्य, कुशल, भविश्य, आने वाला समय, उपज, फसल, एक, पाठ संबंधी प्रश्न, क, तुम में और रोबोट में क्या-क्या अंतर है, क, अगर तुम्हें रोबोट से कुछ काम करवाना हो, तो क्या करोगे, दो, सही मिलान करो, क, तुम्हारे शरीर में, ख, मनुष्य, अपनी बुद्धी के बल से, ग, रोबोट का मस्तिश्क, ग, रोबोट का शरीर, अना, रोबोट, इन शब्दों को, इन शब्दों से मिलाएं, चांद पर पहुँचा है, शिराओं और धमनियों का जाल बिचा हुआ है, लोहा इस बात और प्लास्टिक का बना है, विशैले और विशम वातावरण में काम कर सकता है, कम्प्यूटर है, तीन, सोचो और जवाब दो, क, अगर रोबोट की आँखें या हाथ न होते, तो वह कौन-कौन से काम नहीं कर पाता, ख, रोबोट ऐसे कौन-कौन से काम कर सकता है, जो मनुष्य नहीं कर सकता, ग, रोबोट ऐसे कौन-कौन से काम नहीं कर सकता, जो मनुष्य कर सकता है, चार आओ, कुछ और करें, रोबोट कई आकार प्रकार के होते हैं, जैसे गाडी नुमा, मशीन नुमा आदी, पत्रिकाओं और समाचार पत्रों से उनके चित्र और मन पसंद लेख काट कर अपनी कौपी में चिपकाओ, जरूरत हो तो कम्प्यूटर अथवा इंटरनेट की भ जैसे की सजीव, निर्जीव, क, सम, ख, गर्मी, ग, गंदा, घ, कम, न, जीवन, च, हाजिर, छ, सही शब्द चुनकर वाक्य पूरे करो, क, मेरा शरीर हाड मांस का नहीं, बलके लोहा इसपाद, और प्लास्टिक का बना है, यहाँ दो विकल्प दिये जा रहे हैं, जैसे बलकी, अत्वा या, तो इस वाक्य में हमने जोड़ा बलकी, ख, वेनू, सात्वी कक्षा में पढ़ता है, रिक्तस्थान, उसकी बहन, आट्वी कक्षा में पढ़ती है, विकल्प हैं, और अत्वा फिर, ग, पहले खाना खालो, रिक्तस्थान, पढ़ना, विकल्प हैं, लेकिन, अत्वा फिर, ग, तुम्हें घूमना पसंद है, रिक्तस्थान, खेलना, विकल्प हैं, किन्तु, अत्वा, या, न, मैं तैरना चाहता हूँ, रिक्तस्थान, मुझे तैरना नहीं आता, विकल्प हैं, लेकिन, अत्वा, और, च, छाता लेकर जाओ, रिक्तस्थान, भीग जाओगे, विकल्प हैं, फिर, अत्वा, वर्ना, साथ, पढ़ो, और समझो, निम्नलिखित वाक्यों को पढ़ो, और, वेखांकित शब्दों की और ध्यान दो, तुम जानते हो कि ये शब्द मैं शब्द के विभिन रूप हैं, मैं शब्द सर्वनाम हैं, और ये सभी शब्द भी सर्वनाम हैं, इसी प्रकार वह अर्थात लड़का अत्वा लड़की, तथा, तुम सर्वनामों के विभिन रूपों से पांच-पांच वाक्य बनाओ, नमूना, वह यंत्रमानव नहीं है, तुम यंत्रमानव हो, मैं एक यंत्रमानव हूँ, आम भाशा में लोग मुझे रोबोट कहते हैं, यहां रेखांकित शब्द हैं, मैं और मुझे, मेरा शरीर हाड मांस का नहीं है, यहां रेखांकित शब्द हैं, मेरा, मेरी भी टांग, भुजा और अंगुलियां हैं, यहां रेखांकित शब्द हैं, मेरी, लेकिन मेरे ये सभी अंग धात्वों से बने हैं, यहां रेखांकित शब्द हैं, मेरे